दोस्तों, आज हम बात करेंगे Aglaonema प्लांट के बारे में। ये बहुत शानदार शानदार Aglaonema प्लांट बाज़ार में आपको दिखते हैं। ये इंडोर प्लांट में बहुत शानदार, सबसे अच्छा इंडोर प्लांट है। ये बैल्कनी गार्डन के लिए बहुत अच्छा है और इंडोर प्लांट में इसको ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी सारे जो एयर प्यूरीफायर में इसको हेल्प करते हैं। इसका काफ़ी कलर कॉम्बिनेशन में बहुत शानदार, सैकड़ों नहीं हज़ारों कलर कॉम्बिनेशन में ये आते हैं। और एक का एक एक का कलर दिखा रहा हूँ, क्या वाइब्रेंट कलर है। ये इंडोर एयर प्यूरीफायर भी है। ये इंडोर जो टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं जैसे फॉर्माल्डिहाइड, बेंजीन, डिफरेंट वीओसीस, ये फाइटो रिमेडिशन के हिसाब से बहुत अच्छा है और ये ऑक्सीजन सप्लाई के लिए बहुत अच्छा है। पहले मैं दिखाता हूँ कैसे केयर करें। जब भी आप देखते हैं इसमें फूल आता है, ये फूल को आप साथ साथ हटाएं, क्योंकि जब भी इसमें फूल आएगा, ये स्पेडिक्स या स्पेद कहते हैं, ये स्पेडिक्स को आपको ज़रूर से हटा देना है, क्योंकि जब जब इसमें फूल आएगा तब इस प्लांट को लगेगा कि आप रिप्रोडक्शन का टाइम है, तो इसका जो ग्रोथ है, वेजिटेटिव ग्रोथ, ये कम हो जाएगा। ये देखिए फूल का स्पेडिक्स और स्पेद है, इसको मैंने हटा दिया है। अब क्या होगा, ये काफ़ी फास्ट ग्रो करेगा। अगर ये फूल बना रहेगा इस पे पौधे में तो आपका जो पौधे की ग्रोथ है ये काफ़ी कम हो जाएगी। इसलिए क्या है, जब भी आपका फूल आए आपको हटाना पड़ेगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आपके कोई पत्ते इसमें फंगस का अटैक होता है तो आप पत्ते को काट कर हटा दे, कोई चिंता की बात नहीं है, काफ़ी नए नए पत्ते आएंगे। वैसे ये थोड़ा स्लो ग्रोअर है, लेकिन ये इंडोर प्लांट के हिसाब से या फिर इस तरह से आपको जो बैल्कनी गार्डन के हिसाब से सबसे आइडियल है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इस सॉइल मिक्स क्या होनी चाहिए, इसका डिवीज़न कैसा होना चाहिए, इसे कैसे प्रोपागेट कर सकते हैं। इस तरह से देखिए नीचे से पप्स की तरह नए नए ब्रांचेस आते रहते हैं। ये जो एक एक प्लांट है दो सौ ढाई सौ रुपया में बिकता है। ये लिपस्टिक Aglaonema है, कुछ वैलेंटाइन Aglaonema है, बहुत तरह के कलर कॉम्बिनेशन में आते हैं। पहले मैं दिखाता हूँ इसका जो सॉइल मिक्सचर है किस तरह से ये नर्सरी वाला लगाए हैं। पहले देख लेते हैं इसमें क्या है, कोकोपीट है और कुछ वर्मी कॉम्पोस्ट है और कुछ इसमें बालू रेत या बजरी दिया हुआ है। पहले हम इसको डिवीज़न कर लेते हैं। डिवीज़न करने के पहले ये चाकू जो है इसको हम थोड़ा स्टेरिलाइज कर लेते हैं। चाकू को हमारे पास डेटोल है, डेटोल से साफ़ कर लेते हैं। जब भी स्टेरिलाइज करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि पौधे में जो है वायरस वगैरह बैक्टीरिया वगैरह के अटैक नहीं होता है। और इस तरह से पहले देखते हैं ये समान रूप से इसको अच्छी तरह से डिवाइड कर ले। इस तरह से देखिए पप्स जो निकल रहे हैं इसमें देखिए मैं इसकी थोड़ी सी मिट्टी हटा के दिखाता हूँ आपको। ये और दो है, उसके बीच से आप चाकू को सही तरह से चला के इसको देखिए मैं डिवीज़न कर लेता हूँ। ये देखिए ये हमारे पास एक पौधा मैंने खरीद कर लाया था, ये तीन पौधा हमारा बन गया और ये ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ छः महीने में आपको नए नए ब्रांचेस आते रहेंगे। और इसके जो मिट्टी है इसको हटा के दिखाता हूँ। इसकी जो मिट्टी का कॉम्पोजिशन बताता हूँ, करीब 80% इसमें रेत या बजरी है और 20% इसमें कॉम्पोस्ट है। इस तरह का जो बेसिक मिट्टी का कॉम्पोस्ट है, कुछ इसमें कोकोपीट भी दिया होता है। मैं आपको एक्चुअल इसकी जो सॉइल मिक्स है वो बताता हूँ और इसमें नए जो सॉइल मिक्स है इसको हम हटा देते हैं। हटाने के बाद जो नया सॉइल मिक्स है ये बताता हूँ। ये बहुत ज़रूरी है आपको कि आप जो एक्चुअल इसका सॉइल मिक्स है ये बताइए। ये जो है इसमें मैं दिखाता हूँ आपको, बना के दिखाता हूँ।
ये गमले है, इस गमले के नीचे छेद है, इसमें जो नया हमने पौधा निकाला है इसको हम रिप्लांटिंग करेंगे, इसको ट्रांसप्लांटिंग करेंगे। और एक गमला है मेरे पास, इसके नीचे छेद है और इसमें ऊपर हम का, कागज कपड़ा दे देते हैं ताकि इसमें से जो सॉइल मिक्स है ये बाहर नहीं आ सके, लेकिन पानी बाहर आ सके। पहले देख लेते हैं हम इसमें सॉइल मिक्स में बेसिकली देंगे क्या। कुछ पाँच छः आइटम है, आप नोट कर लीजिए क्या क्या देना है आपको। अगर एक्चुअल में बहुत अच्छा मिलाना है, पहले 50% हम ले लेते हैं कोकोपीट, अच्छी क्वालिटी की कोकोपीट आप ले लीजिए, आप जो भी बाज़ार में है। कोकोपीट बेसिकली बहुत अच्छी चीज़ है। उसमें हम मिलाएंगे करीब 30% या फिर 20% बालू, या फिर आप ब्रिक क्रस्ट कहते हैं जिसको हम सुर्खी कहते हैं, सुर्खी मिला लीजिए। ये बहुत अच्छा उपादान है कोई भी इंडोर प्लांट के लिए ग्रो करने के लिए। ये बालू, रेत या बजरी या फिर इस तरह का जो कहते हैं इसको ब्रिक डस्ट जो कहते हैं इसको सुर्खी कहते हैं हमारे यहाँ, इसको मिला लीजिए। और उसमें करीब मिलाइए आप 10 से 15% वर्मी कॉम्पोस्ट मिलाइए। देखिए वर्मी कॉम्पोस्ट ये न्यूट्रिशन के लिए बहुत अच्छा है, 10 से 15% वर्मी कॉम्पोस्ट मिलाइए। और उसमें आप मिलाइए 10 से 15% काउडंग कॉम्पोस्ट, ये भी बहुत अच्छा रहता है काउडंग। 10% आप मिला लीजिए गाय की गोबर की खाद। तो ये हम जो मिला रहे हैं इसमें मिट्टी कहीं नहीं है, सारा नॉन सॉइल मीडिया है। उसमें मिलाएंगे, इसमें देखिए ये नीम की खली है, थोड़ी सी 2 चम्मच के करीब हम नीम की खली दे देते हैं। ये काफ़ी सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं और नीमाटोड का भी कंट्रोल करेगा। कुछ इसमें काठ का कोयला, ये लकड़ी का जो कोयला होता है ये कार्बन के सोर्स के हिसाब से मिलाएंगे। आपका इंडोर प्लांट के लिए ये जो लकड़ी का कोयला होता है ये बहुत अच्छा है, ये कार्बन सोर्स के लिए बहुत अच्छा। इसमें फंगस भी दूर होते हैं और इंडोर प्लांट्स के हिसाब से काफ़ी अच्छा रहता है। ये जो आपको पाँच छः चीज़ें मैंने बताई, इसमें सॉइल मिक्स बना लीजिए। एक दो चीज़ अगर नहीं है कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप एक दो चीज़ इसमें नहीं है तो वो छोड़ कर भी आप, और ये कोई भी इंडोर प्लांट में आप इसको ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर आप कैक्टस सैकुलेंट जो है वो भी इसमें आप ग्रो कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कोई भी बैल्कनी गार्डन के लिए, इंडोर प्लांट्स के लिए आप ये जो soil mix, universal soil mix ये ले लीजिए। अब मैं दिखाता हूँ इसको प्लांटिंग कैसे करें। तीन पौधा है, तीन जो स्टिक है इसमें लगाता हूँ मैं, पहले थोड़ी सी डाल के इसको बिठा लेता हूँ मैं। और इसमें ये जो सॉइल मिक्स दे रहा हूँ मैं, ये क्या है, ये सॉइल मिक्स इस तरह का है कि वाटर रिटेन करता है। हम लोग को हमेशा सॉइल मॉइस्ट चाहिए, ये Aglaonema लगाने के लिए सॉइल मॉइस्ट चाहिए, लेकिन भीगा हुआ नहीं होना चाहिए, वेट नहीं होना चाहिए, यानी कि इसमें पानी जमना नहीं चाहिए, लेकिन हल्का हल्का मॉइस्चर इसमें बना रहना चाहिए इस पौधे में। और आपको पानी तीन दिन चार दिन में भी पानी एक बार दे देंगे तो आपका हो जाएगा। ये देखिए दूसरा पौधा जो है ये भी मैं आपको ग्रो करता है दिखाता हूँ। और ध्यान रखें कि अगर इंडोर प्लांट ग्रो कर रहे हैं, अगर आपका फंगस का इन्फेक्शन होता है तो आप रिडोमिल गोल्ड दे सकते हैं या फिर एमिस्टर टॉप आठ दस ड्रॉप एक लीटर में लेके आप इसमें दे सकते हैं। इसमें महीनों में एक बार दे सकते हैं फंगीसाइड के तौर पर। अगर नहीं है तो इतना कोई फंगस का अटैक नहीं है तो नहीं भी देने से चलेगा। ये देखिए मैं ट्रांसप्लांट करके दिखाता हूँ। ये दूसरा हमारा कटिंग है, तीसरा भी कटिंग है। जो गमला हमने निकाला था नर्सरी से लाया था उसी गमले से खाली करके हम तीसरा भी बिठा लेते हैं। ये हमारा तीन पौधा तैयार हो गया। इस तरह से आप छः महीना में और एक एक से तीन से चार या पाँच और भी पौधा बन जाएगा, यानी कि सालों में आप सैकड़ों पौधे इस तरह से बना सकते हैं। और नर्सरी वाले ठीक ऐसे ही आपको बना बना के देते हैं और आपको एक एक सौ दो दो सौ रुपया में ये लोग बेचते हैं। तो तरह तरह के जितने भी डिजाइनदार आपको Aglaonema सभी के जो केयरिंग टिप्स है एक ही है। और इसमें चूंकि इसमें हमारा वर्मी कंपोस्ट है, काउडंग कंपोस्ट है, अलग तौर पे आपको कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहे तो इसमें उन्नीस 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 या ट्वेंटी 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 स्प्रे के तौर पर या फिर आप मिट्टी में डालने के तौर पर भी कर सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, इस तरह से मैं दिखाता हूँ आपको। इसमें थोड़ा पानी डाल देता हूँ हल्की तौर से। पानी डालने के बाद पानी ध्यान से दे, ज़्यादा नहीं दे, क्योंकि ये ज़्यादा देंगे तो ख़राब हो जाएगा। ये ब्राइट सनलाइट का पौधा है, इनडायरेक्ट ब्राइट सनलाइट है, यानी कि जहाँ पर धूप, सुबह की धूप दो से तीन घंटा धूप आती हो, उस तरह की जगह में ये सबसे अच्छा ग्रो करता है। लेकिन इंडोर भी आप ग्रो कर सकते हैं। अगर आप चाहे मिक्सचर फर्टिलाइजर दे सकते हैं, एक चम्मच के करीब एक महीने में एक बार डाल देंगे। इसमें bone meal, whole meal, leather meal बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर आप डालेंगे तो इसमें आपको और कोई चीज़ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। महीने में एक बार एक चम्मच मिक्सचर फर्टिलाइज़र आपके लिए इस तरह के पौधे के लिए काफ़ी है। और इस तरह से मेरे पास बहुत सारे देखिए बहुत कलर के ये इंडोर प्लांट्स है जो हमारे Aglaonema है, Chinese evergreen, ये भी देखिए एक, एक तो है, एक में से कम से कम बीस पौधा बन गया है ये जो ग्रीन कलर पीछे देख रहे हैं। इस तरह से आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत।